Hello friends, welcome to my tet class. Friends, आज हम देखेंगे संस्कृत और संस्कृत में हम देखेंगे संधि। एक बार आपका सिलेबस भी देख लेते हैं। ये देखिए आपका सिलेबस है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए दिया है आपका स्वर, व्यंजन एवं विसर्ग संधियां। तो आज हम संधियों के बारे में पढ़ेंगे, लेकिन हम तीन को तीन संधियां हैं, स्वर, व्यंजन और विसर्ग, और तीनों को अलग अलग देखेंगे। अभी हम जो देखेंगे, हम देखेंगे स्वर संधि। और यहाँ से देखिए ये टॉपिक और ये संधि शब्दों को सरल तथा उनका विच्छेद, जो सरल शब्द है उनके, तो ये दोनों टॉपिक हमारे यहाँ से आज कंप्लीट होंगे। अगली वीडियो में हम व्यंजन संधि और विसर्ग संधियों के बारे में पढ़ेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो, देखते हैं संधि। संधि क्या है फ्रेंड्स, देखिए दो वर्णों के अति निकटता के कारण उनके मेल से जो विकार होता है उसे संधि कहते हैं। प्रश्न सबसे पहले देखा, प्रश्न बनेगा कि संधि में किन चीजों का मेल होता है, वर्णों का, शब्दों का, अक्षरों का वगैरह, इस तरह से ऑप्शंस रहेंगे आपको। संधि में हम देखें तो वर्णों का मेल होता है, वहीं अगर समास पूछ दे तो वहां पे पदों का मेल होता है। तो ये बात ध्यान दीजिए कि संधि में आपके वर्णों का मेल होता है, दो वर्ण हैं आपस में जुड़ते हैं। संधि के तीन प्रकार हैं, कौन कौन से हैं? स्वर संधि, व्यंजन संधि, विसर्ग संधि, और ये तीनों संधियां आपको पढ़नी है। तो यहाँ से केवल अभी हम जो पढ़ेंगे वो होगा हमारा स्वर संधि। तो आइए देखते हैं स्वर संधि। स्वर संधि के भी पांच भेद हैं, कौन कौन से हैं वो? दीर्घ, गुण, वृद्धि, यण और अयादि संधि। ठीक है, यहाँ से आपको पांच संधियां हैं, इन पांचों संधियों को आज हम पढ़ेंगे। संधि यहाँ पे हम कौन सी पढ़ रहे हैं? स्वर संधि। तो पहले स्वर कौन से ये देख लिए, अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ, ये हमारे स्वर हैं। इन स्वरों को हमने देख रहे होंगे कि हमने तीन ब्रैकेट में बनाए हैं। इस ये एक ट्रिक भी है और समझने के लिए आसानी भी है। तो देखिए इन्हीं ब्रैकेट के माध्यम से इनका योग होगा और कौन से वर्ड बनेंगे ये हम बताएंगे। तो आइए पहले देखते हैं हम दीर्घ संधि। दीर्घ संधि क्या है? दीर्घ संधि का जो सूत्र है वो है अकः सवर्णे दीर्घ है। ये सूत्र आपको याद होने जरूरी है क्योंकि प्रश्न में आपसे डायरेक्टली सूत्र भी पूछ सकता है कि दीर्घ संधि का सूत्र क्या है। आपको कई सारे नाम इस तरह के देंगे कि आपको काफी देखने में एक जैसा लगेगा, तो ध्यान दीजिएगा, अक्षरों को पहचानिएगा। दीर्घ संधि का जो सूत्र है वो है अकः सवर्णे दीर्घ। यानी कि अब देखिए संस्कृत में आप पढ़ रहे हैं तो ये जो सूत्र आप देख रहे हैं ना, इन सूत्रों में ही इसकी पूरी डिफिनेशन छुपी हुई है। अकः सवर्णे, सवर्ण समान वर्ण आए तो उसका दीर्घ हो जाता, अकः सवर्णे दीर्घ। हम एक बार इसको समझते हैं। देखिए हमने तीन ब्रैकेट हम बोल रहे हैं कि हमने डॉ बॉक्स ली है ए बी सी। तो देखिए दीर्घ स्वर में क्या होता है, आपका ए बी और सी, ये तीनों बॉक्स के बाद समान स्वर आवे। यहाँ पे हम लिख सकते हैं समान स्वर, यानी कि अ के बाद अ आवे या आवे, ई के बाद बड़ी या छोटी ई आवे, उ के बाद छोटा उ या बड़ा उ, मतलब कि उस वर्ण के बाद वही वर्ण आवे, चाहे वो दीर्घ वाला हो या छोटा वाला हो। तो क्या होगा आपके, बनेगा क्या आपका बड़ा वाला बनेगा, यानी कि क्या बनेगा यहाँ पे, दीर्घ बनेगा, दीर्घ। ठीक है, कैसे, अगर हम देखें तो अ धन अ बराबर क्या हो जाएगा आपका, आ हो जाएगा। ये हो गया, क्योंकि अ छोटा है, दोनों अ छोटे हैं और आपका आ कौन सा बड़ा है, बड़ा वाला बन रहा है। अब इसको हम देखिए एक लगा के देख लेते हैं, इसको तोड़ के देख लेते हैं। औषध, औषध धन आलय, आलय, औषधालय। वैसे भी अब पढ़ते पढ़ते ये अभ्यस्त हो जाते हैं हम कि ये पहचान जाते हैं इसका जोड़ ये होगा, लेकिन जब तोड़ना होता है, उसको दिखाना होता है सूत्र के माध्यम से तो कि कैसे रखा जाए, तो थोड़ी सी प्रॉब्लम हो जाती है। कोई बात नहीं, हम यहाँ पे इसको क्लियर कर लेते हैं। देखिए हम इसे तोड़ेंगे तो हमने कहा कि वर्णों को तोड़ते हैं, तो वर्ण यहाँ से निकालिए। औषधि का ध जो देखिए, ध में हमारा अ छिपा हुआ है तो हम अ निकाल लेते हैं, और यहाँ पे आलय में आ है प्लस आ, ठीक है, और लय और आपका औषध, क्योंकि ध यहाँ पे आधा ऑलरेडी बचा हुआ है, तो क्या हो जाएगा, ये दोनों मिलकर क्या हो गए आपके, आ हो गए। अब क्या करेंगे, इसको देखिए बनाते हैं, औ श, ध हमारा आधा है, इससे जुड़ गया तो क्या हो जाएगा ये धाल, फिर आ तो यहाँ पे हमने इसको निकाल लिया, बचा क्या था इसमें लय, तो ये हमने कर दिया, तो क्या हो गया औषधालय, ये बन गया आपका औषधालय। ठीक है, अब दूसरा देख लेते हैं, एक और हम लेते हैं विद्याधन अर्थी, विद्या धन अर्थी। ठीक है, अब देखिए क्या करेंगे यहाँ पे, विद्या, द्या का क्या है हमारे पास, आ है, हमने आ ले लिया, प्लस अर्थी का अ, दोनों मिलाकर क्या हो गए आपका आ बन गए, क्योंकि बड़ा बनना है, दीर्घ बनना है तो दीर्घ बन जाएगा आपका। तो विद, तो विद देखिए आपका यहाँ पे वी, और जो ये ध था, अब हमारा क्या है वो द था, वो आधा बचा है, तो विद धन ये जोड़ देंगे तो हम क्या हो जाएगा, ये हमारा पूरा बन जाएगा, जो इसमें हलंत बचा था हमारा ऐसे विद, तो ये हमारा हलंत हट गया और ये पूरा बन गया। तो विद्या और ये थ यहाँ पे जो आपका थी है वो आपका वैसा का वैसा रह गया, तो क्या हो जाएगा ये विद्यार्थी। ठीक है, समझ में आ गया कि यानी कि दोनों वर्ण चाहे छोटे हो चाहे बड़े हो, दोनों जुड़कर आपका बड़ा ही बनेगा। अब चलिए दूसरा देख लेते हैं। दूसरा हमने लिया है गुण संधि। गुण संधि देखिए, गुण संधि में क्या होगा, यहाँ पे हम बॉक्स के माध्यम से देखिए, बॉक्स को देखना जरूरी है। ये आपका बॉक्स है, देखिए बॉक्स में क्या होगा, जो गुण संधि होती है ए प्लस बी हो जाएगा। ए गुण संधि में ए प्लस बी यानी कि ए के बाद अगर आपका बी आएगा तो सी का छोटा बनेगा। सी का छोटा कौन है, ए है और ओ है। ठीक है, ए प्लस ए के बाद ये अ आ के आध गुणा आ आ के बाद जो आएगा वो आपका गुण हो जाएगा। तो अ ए प्लस बी, ठीक है, ए के बाद अगर आपका बी आता है तो क्या बनेगा, सी का छोटा, सी का छोटा। आप देख रहे हैं सी का छोटा, सी का छोटा ये बनेगा, ठीक है। अब हम इसे समझ लेते हैं। अ आ के बाद ई ई उ ऊ री आवे तो आपका क्या होगा। हम एग्जाम्पल ले लेते हैं। नर धर इंद्र, नर धन इंद्र करेंगे, कैसे करेंगे देखिए। नर का जो न र है तो र में देखिए आपका अ छुपा हुआ है, तो र में से आपका अ निकल गया, तो बचा क्या आपका नर, आधा र बचा, प्लस ये क्या है आपका ई है, देखिए ई, और यहाँ पे हमारा ई जो आधा न और द्र है वो वैसा का वैसा है, वो वैसा का वैसा रहेगा, उसमें कोई छेड़खानी नहीं होगी। तो अ के बाद ई आया है तो अब क्या बनेगा हमारा, ई के स्थान पे ए का आदेश होता है, उ के स्थान पर ओ का आदेश होता है। तो हम देख रहे हैं कि ई आया है तो ई की जगह हमारा क्या हो जाएगा, अब ये मिलकर बन जाएगा हमारा ए। नर में ए जुड़ जाएगा तो नौ और र क्या है, ए से जुड़ेगा तो पूरा हो जाएगा आपका, और इस पे एक मात्रा चली जाएगी। न रे, अब यहाँ का क्या बचा था, आधा नौ और द्र बचा था, तो यहाँ आधा नौ और द्र हम वैसा का वैसा लगा देंगे, आपका बन जाएगा, क्या बन गया, नरेंद्र। और एक बात कि जिन वर्डों पर एक चुंडी होती है, जो मात्रा आप देख रहे हैं ना, एक मात्रा है, अगर ये मात्रा होती है तो आप वहां एकदम निश्चिंत हो जाइए कि वो गुण संधि है। अगर यहीं पे दो मात्राएं आ जाती हैं तो वो कौन सी संधि हो जाएगी, वृद्धि संधि हो जाएगी। एक और देख लेते हैं, देखिए यहाँ पे हम लेते हैं सूर्य, सूर्य धन उदय, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सूर्य देखिए, सूर्य में से अगर हम अ निकालें तो क्या बचता है, सूर्य, ठीक है, क्योंकि सु के बाद हमारा र है जो उड़ंतवा के र में हम दे रहे हैं, और य हमारा य में से निकलेगा तो य क्या बचेगा आपका, आधा बचेगा। और क्या आया हमारा बाहर, हमारा बाहर आया अ, ठीक है, अ। अब यहाँ का उ और फिर यहाँ का ये दय, उदय, तो ये दोनों तो वैसे के वैसे रह गए। अब इन दोनों का योग हुआ तो अ के बाद उ आया है तो क्या हो जाएगा आपका, ओ हो जाएगा। छोटा उ है इसलिए ओ, बड़ा उ होता तो अ हो जाता, ठीक है, ये ओ हो गया। तो अब क्या करेंगे, सूर्य, यह देखिए यहाँ तक ये र, ये जो र है यहाँ तक तो ये वैसा रहेगा, लेकिन य आधा है तो य आधा जब ओ से मिलेगा तो यहाँ पे य पूरा हो जाएगा और इस पे ये मात्रा चली जाएगी, और जब ये मात्रा चली जाती है तो य र इधर आ जाता है, ये वैसा का वैसा ही है। देखिए अब क्या है, द य, तो आप पढ़िए क्या हो गया, सूर्योदय, वैसा का वैसा ही आएगा, कोई परिवर्तन नहीं हुआ, ठीक है। अब देखिए हमने ये देख लिया, अब हम आगे देखते हैं। आगे हमारा है वृद्धि संधि, बॉक्स का सामने होना जरूरी है। वृद्धि संधि, वृद्धि संधि में क्या होता है, ए के बाद ए बॉक्स देख रहे हैं ना, ए बॉक्स के बाद ए प्लस उस ए के बाद सी आए, सी आप देखना ना, ए ए ओ औ आए, तो इसी का क्या हो जाएगा, सी का बड़ा हो जाएगा, सी का बड़ा। जी जो सी देख रहे हैं यानी कि ए ए ओ औ के स्थान पर ही क्या हो जाएगा, सी का बड़ा हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा आपका ए हो जाएगा और ओ हो जाएगा। जैसे हम ले लेते हैं एक, एक धन एक, एक धन एक, तो यहाँ पे देखिए अ तो है ऑलरेडी, हम जानते हैं कि यहाँ पे अ है, इस अ के बाद क्या आया है आपका, अ के बाद आया है आपका ए, तो ए के स्थान पर, क्योंकि अ वैसा का वैसा ही रहेगा, ए के स्थान पे हमारा क्या हो जाएगा, अब हो जाएगा हमारा ए। तो कैसे अब ये बनेगा, एक और क जो आधा हो गया था उस पर क्या चला जाएगा हमारा, ए की मात्रा चली जाएगी, तो क हो जाएगा ए के क, एक एक, ठीक है, ये हो गया। अब दूसरा देख लेते हैं इसी तरह से, सदा धन एव, सदा धन एव, देखिए इसमें अ आर है, आ आ रहा है, और आ के बाद आपका क्या आ रहा है, ए आ रहा है, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे बड़ा वाला ए हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा सौ, द पे दो चुन्नी चली जाएगी और वो, तो क्या हो गया आपका सदैव, ये हो गया वृद्धि संधि, ठीक है। अब आगे देखते हैं यण संधि। यण संधि में देखिए सूत्र क्या है इसका, ई को यणची। अब यहाँ पे देखिए इक के बाद, इक के बाद कोई भिन्न स्वर आए तो क्या हो जाता है वहां पे यण आदेश हो जाता है। सूत्र से देखिए ये तो हो गया। अब हम देखिए इक क्या है, इक अगर हम करें तो ई उ रील री को आता है, तो यहाँ पे देखिए आपका क्या है, ई उ रील री को कहाँ आ रहा है, बी में आ रहा है, तो क्या हो जाएगा आपका बी प्लस, बी प्लस क्या हो जाएगा भिन्न स्वर, यहाँ पे हम लिखेंगे भिन्न स्वर होने पर। अब यहाँ पे समझ लेते हैं हम क्या है, ई उ री और री के स्थान पे हमको यण आदेश हो जाता है। यण क्या है आपका, यण य व र ल आदेश हो जाता है, और ये सारे क्या है आपके आधे हैं। जैसे अब एग्जाम्पल में देखिए समझिए, हम ले लेते हैं यद्यपि, यदि धन अपि, यदि धन अपि कैसे होगा, यदि में देखिए आपका क्या छुपा हुआ है, ई छिपा हुआ है, ठीक है, ई छोटी ई है, और यहाँ पे हमारा क्या आ रहा है, अ आ रहा है, भिन्न स्वर है, क्योंकि अगर ई के बाद ई ही आता तो समान स्वर होता, लेकिन अ आ रहा है तो उसका मतलब क्या है, वो भिन्न स्वर है। तो यहाँ पे अ, अब देखिए किसको आदेश होगा, जो इक है हमारे, इक में क्या है, ई को आदेश हो जाएगा, किसका, यण का आदेश हो जाएगा, ई के स्थान पे क्या हो जाएगा आपका य हो जाएगा। तो यहाँ का य और आधा द, तो देखिए य और द आधा आ रहा है, फिर क्या आएगा आपका य आ जाएगा, और ये भी आधा आपका है, और ये अपि। अब हमको इस रूप में तो हम लिखेंगे नहीं, तो क्या हो जाएगा ये य, ये द, आधा द और य मिलकर क्या हो जाता है यद्यपि, द के ऊपर, द य के ऊपर द चला जाता है, तो ये इस रूप में हम लिखते हैं यद्यपि, यद्यपि, ठीक है। अब एक और ले लेते हैं, अब हम लेते हैं मधुधन अरि, मधु धन अरि, ठीक है। अब मधु का देखिए उ है, उ के बाद हमको अ मिल रहा है, भिन्न स्वर हुआ, भिन्न स्वर होने के नाते उ को क्या आदेश होगा, उ को देखिए व का आदेश हो जाएगा। तो उ की जगह क्या हो जाएगा, व, और कौन सा हो जाएगा वो आधा। अब क्या है यहाँ पे हमारा मध, देखिए मध, मध में से जब हमें उ निकाल दे तो आधा ध बचा, अब प्लस हमको आधा यहाँ पे व हो गया और प्लस अरि, अरि वैसा का वैसा ही रह गया आपका। अब देखिए हुआ क्या, म, अब हम लिखेंगे किसे, म आधा ध और व भी आपका क्या है आधा है, लेकिन वो आ से मिल जा रहा है इसलिए पूरा हो जाएगा, और ये री, मध्वरी, ठीक है। समझ में आया? उम्मीद करती हूँ समझ में आया होगा कि मध्वरी हम क्या करेंगे, बस एक का यड़ यानी कि इक आने पर इक के बाद कोई भिन्न स्वर हो तो उसके स्थान पे यड़ आदेश हो जाएगा। ये तो आपको याद करना पड़ेगा। लास्ट देखिए हमारा अयादि संधि सूत्र देखिए एचो यवायाव, एच यहाँ से देखिए सूत्र के हिसाब से चले तो एच क्या है आपका, ए ओ ए ओ क्या है आपके एच है, और इसके जगह पे क्या आदेश होगा इसे, अय, अय, और ये इसमें से अ निकला और ये व, तो क्या हो गया ये अव, अव, फिर इसका आ, क्योंकि यहाँ पे आगे मात्रा देख रहे हैं, इसका आ और इसका अ, क्या हो गया आपका आ, आय, ये हो गया आपका आय, और यहाँ का आ और यहाँ का व, ठीक है, क्या हो गया आपका आव, आव आदेश हो जाता है। यानी कि एच के बाद कोई भिन्न स्वर है, यानी कि यही स्वर ना आकर कोई भिन्न स्वर आए तो उसके आदे, उसके स्थान पे किसके, एच के स्थान पे अय, अव, आय, आव का आदेश हो जाता है। हम एक शब्द लेते हैं नय धन अनम, यहाँ से तो क्लियर हो जा रहा है कि क्या होगा, नयनम होगा। कैसे होगा देख लेते हैं। नौ हम अलग कर देंगे, नौ आधा बचेगा, और यहाँ से क्या निकला हमारा, ए निकला, कौन सा, छोटा ए निकला। अब देखिए ये ने ए के बाद क्या आ रहा है हमारा, भिन्न स्वर आ रहा है, तो भिन्न स्वर आने पर ए को क्या आदेश होता है, अय आदेश होता है, तो ए का क्या हो जाएगा, अय, ठीक है। बाकी नम हमारा वैसा का वैसा रहेगा, अनम। अब नौ में हम अ जोड़ेंगे तो क्या होगा, ये पूरा नौ हो जाएगा, य आधा है, इस अ से मिलेगा तो ये पूरा हो जाएगा और नम आपका वैसा का वैसा रहेगा, तो क्या हो गया आपका नयनम। एक और देख लेते हैं, से धन अनम, अनम, तो सौ में क्या है आपका ए है, सौ हम हटाएंगे तो ये आधा हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा ए, ए को क्या आदेश होगा, वही आदेश होगा, अय का आदेश हो जाएगा अय, और अनम आपका वैसा का वैसा रहेगा। तो क्या हो जाएगा, सौ से ये अ मिलेगा तो क्या होगा, ये पूरा सौ हो जाएगा, और इस य से अ मिलेगा तो ये पूरा हो जाएगा और नम आपका वैसा का वैसा हो जाएगा। तो ये क्या हो गया, सयनम। तो फ्रेंड्स यहाँ से देखिए आपके पांचों जो स्वर संधि के पांचों भेद है वो क्लियर हो गए। आपको कैसी लगी वीडियो एक बार हमको कमेंट करके जरूर बताएं। अगली वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।